नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्ज़ाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में Hp police constable के एग्ज़ाम से जुड़े कुछ एक न्यूज़ मैं आपसे शेयर करूंगा और आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा कि Exam कब हो सकता है और Admit card कब तक आएंगे। उससे पहले जो Hp police constable का रिटन एग्ज़ाम हुआ था, एग्ज़ाम होने के कुछ दिन बाद ही कुछ बच्चों ने जो व्हाट्सएप चैट वायरल हुई थी, जिसमें Hp police constable के एग्ज़ाम से रिलेटेड लेन देन की बात कही गई थी, उसके खिलाफ उन्होंने रिपोर्ट दर्ज करवाई थी और उस समय इस बात को नकारा गया था। लेकिन अब आप देख सकते हो न्यूज़ में भी यह साबित हो चुका है, अब यह साबित हो चुका है पूरी तरह से कि जो Hp police constable भर्ती मामले में लीक वायरल व्हाट्सएप चैट सही साबित हुई है। तो देखिए, अगर आप उस वक्त ही सही तरीके से जांच पड़ताल करते तो जितने बच्चे जिन्होंने डॉक्यूमेंटेशन दी, जो सिलेक्ट हो चुके थे, उनके साथ इस तरह का खिलवाड़ नहीं होता, क्योंकि ये बात हम और आप नहीं जान सकते, ये वही बच्चे जान सकते हैं जो सिलेक्ट हो चुके थे, लेकिन अब उन्हें फिर से एग्ज़ाम देना पड़ रहा है। आपकी छोटी सी लापरवाही की वजह से जो यूथ है, जो बेरोज़गार युवा है, उसे बहुत कुछ झेलना पड़ता है। तो अब यहाँ पर ये बात सामने आ रही है कि जो चैट वायरल हुई थी वो सच है। तो अगर आप सही समय पर उसकी जांच करते तो इतना सब कुछ देखने को नहीं मिलता। जो युवा झेल रहा है ये सब, उसे बार बार ये सब झेलने को नहीं मिलेगा। अब आप ये कहोगे कि जो एक बार पढ़ने वाला बच्चा है वो फिर से उतने मार्क्स ले सकता है। देखिए, वो बात तो सही है, लेकिन एक होता है कि बच्चा इसमें डिप्रेस हो जाता है। जो मेहनत उसने पिछली बार की थी, ज़रूरी नहीं कि इसी प्रकार से वो मेहनत इस बार भी करे, क्योंकि एक बार बच्चे का अगर विश्वास थोड़ा सा भी हट जाता है तो उसका पढ़ाई में मन नहीं लग पाता। तो इस प्रकार से ये बच्चों के साथ खिलवाड़ ही है। अगर ये जो चैट थी जो लीक हुई थी वो सच साबित हुई है, तो पहले भी तो वो सच साबित हो सकती थी अगर उसकी सही प्रकार से जांच की जाती। तो पुलिस डिपार्टमेंट से यही आपसे अब मेरी एक गुजारिश है कि जब भी कोई केस इस प्रकार से आता है तो उसकी गहन रूप से आपने जांच करनी है। और इसका पता भी कब लगता है, जब कांगड़ा के एसपी के द्वारा तीन अभ्यर्थियों से पूछताछ की जाती है, क्योंकि उनके टेंथ प्लस टू में फिफ्टी परसेंट से कम मार्क्स थे, लेकिन जो उन्होंने Hp police constable का एग्ज़ाम दिया था उसमें उनके ऑलमोस्ट सेवेंटी मार्क्स थे। इसी वजह से वो शक के दायरे में आए और उन्होंने उनसे पूछताछ की और पूछताछ करने के बाद ये पता लग जाता है। तो इस प्रकार की गलती आगे से ना हो, इस चीज़ पर आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जिस समय व्हाट्सएप चैट लीक हुई थी, अगर आप सही जांच करते तो इतना ज़्यादा झमेला होना ही नहीं था, क्योंकि उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन हुई, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन में भी बच्चों के दिन ही यहाँ पर टूट चुके हैं। अब देखिए, जो बच्चे सिलेक्ट हो चुके थे उन्हें इससे उभरने में काफ़ी समय लगेगा। तो इस प्रकार की गलतियां नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि ये बात तो पहले भी साबित हो सकती थी। जो आपके पास व्हाट्सएप चैट वायरल हुई थी उससे भी तो आप पता कर सकते थे एग्ज़ाम लीक हुआ था या नहीं। तो ऐसे मामलों पर पुलिस कांस्टेबल को, जो भी पुलिस डिपार्टमेंट है, उन्हें ध्यान देना चाहिए ताकि आगे ऐसी कभी कोई घटना ना हो।
अब बात करते हैं Exam कब होगा। अब देखिए Exam में भी यहाँ पर डिले दिख रहा है। पहले ये कहा कि आपका इसी महीने के अंत में होगा, लेकिन अब ये कहा जा रहा था कि जून में होगा, और अब ये न्यूज़ भी सामने आ रही है कि Exam 20 जून के बाद होगा। तो एक स्टेबल आप यहाँ पर स्टेटमेंट दीजिए। देखिए झूठे वादे यहाँ पर नहीं देने चाहिए, क्योंकि तैयारी उसी प्रकार से की जाती है, जितने कम दिन रहते हैं उसी प्रकार से तैयारियों में भी प्रभाव पड़ता है या फिर कुछ अलग प्रकार से उन्हें तैयारी करनी पड़ती है। तो इस प्रकार से आप डिले करते जाओगे, ये सही बात नहीं है। बाकी बात करेंगे Admit card की। अब देखिए ये बात यहाँ पर सामने आई है कि जो Exam होगा वो 20 जून के बाद होगा, लेकिन ये कंफर्म नहीं है। आप ये मानकर चलिए कि हो सकता है जून में किसी भी वीक में आपका Exam हो, लेकिन वो होगा संडे को। तो जो Admit card है वो आपके जून के फर्स्ट वीक तक आने चाहिए, तब तक आपके Admit card आने चाहिए और फर्स्ट एंड सेकंड वीक के अंदर ही आपके Admit card भी आ जाएंगे अगर 20 जून वाली बात सही है। अगर 20 जून को ही आपके Exam होंगे तो आपके फर्स्ट और सेकंड वीक तक आपके Admit card आ जाएंगे। अगर 20 जून से पहले होता है, देखिए पहले होने के चांस बहुत कम हैं, लेकिन आप ये मानकर चलिए अगर पहले भी हुए तो आप अपनी तैयारी अच्छे प्रकार से रखें। आप ये ना सोचें, क्योंकि स्टूडेंट क्या है वो ये सोचता है कि अगर Exam आगे जा रहा है तो वो सोचता है हमारे पास काफ़ी समय है, तो इस चीज़ पर आपने ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। बाकी सरकार को भी एक फिक्स स्टेटमेंट देनी चाहिए कि किस दिन Exam होगा। पहले कहते हो आप कि इसी महीने के अंत में होगा, फिर आप कहते हो कि जून में, अब आप कह रहे हो जून 20 को होगा, या फिर ऐसे प्रकार के आपको कार्य नहीं करने चाहिए। एक फिक्स आपको डेट यहाँ पर निर्धारित करनी चाहिए, क्योंकि पहले ही काफ़ी खिलवाड़ हो चुका है पुलिस कांस्टेबल के बच्चों के साथ। आपने देखा होगा अब ये न्यूज़ भी आ रही है कि 2500 या फिर 2000 से ज़्यादा बच्चों के पास Exam पहुँच चुके थे। तो इस प्रकार की लापरवाही आपको आगे से नहीं बरतनी चाहिए, ध्यान देना चाहिए। Exam सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में होने चाहिए, कार्बन कॉपी भी आपको देनी चाहिए ओएमआर शीट की। कार्बन कॉपी से कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा Exam लीक होने से, लेकिन एक जो बच्चे की सेटिस्फैक्शन होती है जो इस बार उन्हें पूरी नहीं मिल पाई कि हमारे Exam में ज़्यादा मार्क्स बन रहे थे लेकिन हमारे कम आए, और उन्हें इससे सीखने को भी बहुत कुछ मिलता है, क्योंकि जो क्वेश्चन अगर उन्होंने गलत किया था और उन्हें लगता है कि हमने ये ठीक किया है, वो इससे आगे सीख भी सकते हैं। और मार्क्स कैलकुलेट करने में भी ये ईजी रहेंगे, क्योंकि हर एक बच्चे को अपना रिजल्ट पता होगा कि मेरे इतने मार्क्स हैं, और आपको ऑफिशियली आंसर की भी प्रोवाइड करनी चाहिए। तो कुछ एक ये अपडेट थी Hp police constable के रिगार्डिंग। बाकी जिन्होंने अभी तक तैयारी नहीं की है, देखिए मैंने आपको हिंदी, इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग, इन सब चीज़ों की फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मैंने कोचिंग क्लासेस की जो भी थी प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया था। जिसको अभी भी नहीं मिला है वो प्रीवियस वीडियो में एक बार ज़रूर देखे। आपको एक रुपये देने की ज़रूरत भी नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी यहाँ पर तैयारी हो जाएगी। अगर आपका, अगर आप पूरे मन से तैयारी करना चाहते हो किसी भी Exam की, तो आज की डेट में किसी भी Exam की तैयारी बिना कोचिंग लिए भी आप कर सकते हो, क्योंकि बहुत से ऐसे यूट्यूबर हैं जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट काफ़ी अच्छा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाते हैं। मैंने आपको रीजनिंग और मैथ खुद करवाया हुआ है, लेकिन हिंदी और इंग्लिश मेरी उतनी अच्छी नहीं है कि मैं आपको तैयारी इसकी करवा सकूं। तो इसके लिए मैंने जो बेस्ट यूट्यूब में जो सबसे बेस्ट टीचर थे उनके लिंक आपको प्रोवाइड करवाए थे। तो प्रीवियस वीडियो आप एक बार ज़रूर देख लें, क्योंकि जिन वीडियो में टाइटल में आपको दिख जाएगा कि किस वीडियो में मैंने क्या करवाया है। तो जिस वीडियो में मैंने लिंक दिया है उन्हें आप ज़रूर देख लें, डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा उन वीडियो के, तो उन्हें आपने ध्यान से देखना है। तो जैसे ही कोई अपडेट आएगा एग्जाम के रिगार्डिंग या फिर कुछ भी अपडेट आएगा मैं आपको दे दूंगा। अपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है। जिन्होंने मॉक टेस्ट नहीं लगाए, देखिए आप तैयारी कितनी भी कीजिए, अगर आप मॉक टेस्ट नहीं देते हो आपकी तैयारी आधी ही मानी जाएगी, क्योंकि मॉक टेस्ट से ही आपके टाइम मैनेजमेंट में सुधार होगा। खासकर मैंने मॉक टेस्ट में रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं, तो उन्हें आप एक बार ज़रूर देख लें। बाकी टाइम मैनेजमेंट जिनको नहीं आता है Hp police constable में, ये भी मैंने बताया हुआ है, एक नहीं दो वीडियो इसकी बनाई है। एक जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उससे पहले भी मैंने आपको बताया था, क्योंकि बहुत से बच्चे टाइम मैनेजमेंट में ही गलती करेंगे, क्योंकि एक घंटे में आपको साठ क्वेश्चन करने होते हैं। तो इसके लिए टाइम मैनेजमेंट क्या चलेगा या फिर आपको किस प्रकार से एग्ज़ाम अटैम्प्ट करना है, ये चीज़ें भी मैंने आपको सिखाई है, उन्हें आप एक बार ज़रूर देख लें। मॉक टेस्ट, टाइम मैनेजमेंट, ये दो चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो इन्हें आपने एक बार ज़रूर देख लेना है। टाइम मैनेजमेंट की वीडियो एक बार आप ज़रूर देख लें, आई बटन पर आपको यहाँ पर मैं लिंक उसका दे दूंगा, उन्हें आपने ज़रूर देखना है, क्योंकि इस बार आधे बच्चों की यही शिकायत थी मुझसे कि सर हमारा टाइम मैनेजमेंट सही तरीके से नहीं हो पाया, हमें क्वेश्चन आते थे लेकिन हमने एग्ज़ाम पूरा अटैम्प्ट नहीं किया। तो ये क्यों होता है और इसके पीछे आपको कौन सी गलतियां नहीं दोहरानी होगी, ये चीज़ें मैंने उसमें बताई है, उन्हें आप एक बार ज़रूर देख लें। बाकी एग्ज़ाम की डेट जैसे ही नज़दीक आएगी, इस बार फिर से मैं आपको फुल मॉक टेस्ट प्रोवाइड करवाऊंगा। पिछली बार मैं थोड़ा असमर्थ रहा फुल मॉक टेस्ट करवाने में, मैंने मैक्सिमम चालीस मार्क्स के, बाकी बीस मार्क्स के और पाँच पाँच क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करवाए थे मॉक टेस्ट में। इस बार मैं फुल एट्टी मार्क्स का मॉक टेस्ट लाने की कोशिश करूंगा। बाकी चैनल से आपने जुड़े रहना है, इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑन ज़रूर करें, क्योंकि जैसे ही कोई अपडेट आती है मैं उसकी वीडियो बना देता हूं ताकि वो वीडियो आप तक पहुंच सके और आप अपडेटेड रहें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।